हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं रेस्टोरेंट स्टाइल मशरूम मटर मसाला, जो बहुत ही टेस्टी होता है, जिसको आप रोटी, नान या पराठे के साथ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलो फ्रेंड्स, वीडियो बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, मशरूम मटर मसाला बनाने के लिए मशरूम को पहले हम वॉश करेंगे, जिसके लिए मैंने दो चम्मच मैदा इसमें डाल देंगे और मशरूम को मैंने 400 ग्राम लिया है। अभी हम हाथों से क्या है, मशरूम को रब करेंगे और दो तीन पानी से हम इसको वॉश कर देंगे। फ्रेंड्स, मशरूम को मैंने वॉश कर दिया है। अभी क्या ऊपर की थोड़ी सी डंठल इसको काट देंगे और एक मशरूम का हम चार भाग करेंगे। अगर छोटा मशरूम हो तो उसका हम दो भाग कर सकते हैं। अगर मशरूम बहुत ही बड़ा हो तो एक मशरूम का आप छः पार्ट भी कर सकते हो। जब तक फिर हमारे मशरूम कट रहे हैं तब तक मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर अच्छी लगे तो फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को आप ज़रूर प्रेस कीजिए, जैसे कि कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। अभी गैस पे मैंने एक कढ़ाई रखी है, जिसमें हम डालेंगे एक छोटी सी चम्मच तेल की। अभी हम मशरूम और मटर को हम फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, मैंने आधा कप मटर लिए है। ये फ्रेश सीजन के मटर है जो स्वाद में बहुत ही मीठे होते हैं। अगर आपके पास ये ना हो तो आप फ्रोजन भी ले सकते हो, पर कोशिश कीजिएगा कि आप फ्रेश मटर ही लीजिए, इसका टेस्ट और भी अच्छा आता है। अभी हम 80 परसेंट मशरूम और मटर को हमने फ्राई कर दिया है, इसको हम एक प्लेट में निकाल देंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह से सब्ज़ी बनाएंगे तो आपकी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनेगी, एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल ये सब्ज़ी बनेगी, इतनी ये टेस्टी बनती है। अभी हम पूरे मशरूम और मटर को निकाल देंगे। इसी कढ़ाई में जो भी तेल बचा है उसमें हम डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जब जीरा फ्राई हो जाए तो उसमें हम डालेंगे कुछ खड़े मसाले, जैसे मैंने एक इंच दालचीनी, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, थोड़ी सी जावित्री, दो लौंग, चार काली मिर्च और एक तेज पत्ता को मैंने काट के लिया था। सभी को हम अच्छी तरह से घुमा देंगे। अभी इसमें हम डालेंगे तीन मीडियम साइज़ के प्याज, जिसको मैंने रफली काट लिया है।
अभी फ्रेंड्स में हम डालेंगे दो इंच अदरक का टुकड़ा और दो हरी मिर्च जिसको मैंने रफली काट लिया है, इसको भी हम इसमें डाल देंगे। और फ्रेंड्स, प्याज को हमको ब्राउन नहीं करने का है, खाली ट्रांसल्यूट होने तक पकाने का है। फ्रेंड्स, अभी हमारा प्याज ट्रांसल्यूट हो गए हैं, इसी स्टेज पे हम डालेंगे तीन बड़े साइज़ के टमाटर जिसको मैंने रफली काट लिया है। और जैसे ही हम टमाटर डालेंगे तो उसमें ऊपर से हम नमक डालेंगे और लो टू मीडियम आंच पर ढक्कन बंद करके इसको सॉफ्ट होने के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, टमाटर का सॉफ्ट होना ज़रूरी है क्योंकि जब तक ये पकेगा नहीं तो हम सब्ज़ी में कितने भी मसाले डालें पर उसमें स्वाद नहीं आता है। अगर जो मसाला अच्छी तरह से पक जाएगा ना तो इस सब्ज़ी और भी टेस्टी बनती है। अभी थोड़ी सी कसर बाकी है, फिर से हमको ढक्कन बंद करके टमाटर को सॉफ्ट होने के लिए रख देने का है। फिर मीडियम टू लो फ्लेम पे हमको इसको पकाने का है। दो तीन मिनट हो गए हैं, अभी फिर से हम मसाले को चेक करते हैं कि टमाटर हमारे सॉफ्ट हुए हैं कि नहीं। फिर अभी हमारा टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं, अभी गैस का फ्लेम बंद करेंगे और मसाले को ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा हो गया मसाला फ्रेंड्स, अभी हमारा इसको हम अभी ब्लेंडिंग जार में डालकर इसको हम पीस लेंगे। फ्रेंड्स, जब तक हमारा मसाला पीस रहा है तब तक फिर से मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ ज़रूर लाइक कीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। अभी हमारा यह मसाला पीस लिया है, फिर से हम गैस पे रखेंगे पैन, उसमें हम डालेंगे दो टेबलस्पून ऑयल। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी और एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और इसमें हम मसाला डाल देंगे। फ्रेंड्स, आपको मेरी दिल से सॉरी है, कसूरी मेथी और कश्मीरी लाल मिर्च और ये मसाला डालते समय हमारा वीडियो रिकॉर्ड नहीं हुआ है, उसके लिए मैं दिल से माफ़ी चाहती हूँ। अभी ग्रेवी डालते समय उसके बाद हमने एक चम्मच धनिया पाउडर, वन फोर चम्मच हल्दी और एक चम्मच मैंने शेजवान चटनी डाली है। फ्रेंड्स, शेजवान चटनी है वो मेरी पर्सनली बहुत फेवरेट है, अगर आपके पास हो तो आप ज़रूर डालिएगा, इससे ये सब्ज़ी का स्वाद और भी बढ़ जाता है। अभी पूरे मसाले को हम अच्छी तरह से ऐसे मिक्स करेंगे। अभी हम ढक्कन बंद करके लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको हम पकाएंगे जब तक इसमें से तेल रिलीज ना हो।
फिर अभी हमारा सब्ज़ी में से तेल रिलीज़ हो गया है। देखो फ्रेंड्स, इस साइड में से तेल दिखाई दे रहा है ना। अभी इसी स्टेज पे हम डालेंगे वन फोर्थ वन फोर्थ कप दही, जिसको मैंने अच्छी तरह से फेंट लिया था। क्योंकि फ्रेंड हम इस तरह ऐसे ही दही डालेंगे तो ये जो मसाला है वो फटने के चांसेस है। अगर हम इसको फेंट के डालेंगे तो हमारे सब्ज़ी फटेगी नहीं और कंटिन्यूसली फटाफट हमको हाथ चलाने का है। अभी फ्रेंड्स हमने जो मशरूम और मटर जो हमने फ्राई किए थे वो इसमें हम डालेंगे और पाँच मिनट के लिए इसको हम ढक्कन बंद करके लो टू मीडियम आंच पर इसको हम पकाएँगे। फ्रेंड हमारा एट्टी परसेंट ये मशरूम मटर पक गया है, खाली थोड़ी सी कसर बाकी है। पाँच मिनट के लिए इसको हम ढक्कन बंद करके फिर से रख देंगे। फ्रेंड्स पाँच मिनट हो गए हैं, हम सब्जी को अभी चेक करते हैं। हमारे मशरूम और मटर हमारे एकदम पक के तैयार हो गए हैं। अभी हम गैस का फ्लेम बंद करेंगे और 10 मिनट के बाद इसको हम सर्व करेंगे। फ्रेंड्स, गैस का फ्लेम बंद करते समय मैंने इसमें हरे धनिया के पत्ते और थोड़ा सा ही गरम मसाला हम डालेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स हमारे हमने पहले खड़े मसाले डाले थे, इसलिए ज़्यादा हमको गरम मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। अभी हम ढक्कन बंद करेंगे और 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। फिर 10 मिनट के बाद इसको हम एक बाउल में ट्रांसफ़र करेंगे। देखो सब फ्रेंड्स, सब्जी पहले से कितनी गाढ़ी हो गई है और एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है रोटी, पराठा और नान के साथ। और रखने के बाद ये और, और भी गाढ़ी हो जाएगी। अभी फ्रेंड्स, इस सब्जी को और भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनाने के लिए हमको फाइनल तड़का बनाने का है, जिसके लिए मैंने तड़का पैन को गैस पे रख दिया था और एक चम्मच तेल डालकर उसमें हम कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे और ये जो रोगन है इसके ऊपर हम डाल देंगे। ऊपर से हम डेकोरेट करेंगे हरे धनिया के पत्ते से। फ्रेंड्स, मैंने ये जब भी सब्ज़ी बनाई थी तो सभी को बहुत ही पसंद आई थी। आप भी एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, आपको भी ज़रूर ज़रूर पसंद आएगी, ये मेरी गारंटी है। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye, take care and thank you very much.